हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel Shubham Tiwari vlogger में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में पुराने ज़माने की कुछ चीज़ें दिखाऊंगा, जो कि आज के समय में वो चीज़ें विलुप्त तो हो गई हैं, वो चीज़ें अब दिखाई नहीं देती हैं। तो मैं आज आपको इस वीडियो में वही पुराने ज़माने की कुछ चीज़ें दिखाऊंगा और आप लोग वीडियो में बने रहें, वीडियो को शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें। और दोस्तों, वीडियो अच्छा लगेगा तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक और शेयर भी मारना है। तो आप लोग वीडियो में बने रहें और कमेंट में बताएं वीडियो कैसा था। तो वीडियो को आप शुरू करते हैं, वीडियो को आप शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें। तो चलिए वीडियो को अब शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो की शुरुआत हम इस साइकिल से करते हैं। दोस्तों, आप जो भी वीडियो देख रहा होगा वो कमेंट में ज़रूर बताएं कि ये साइकिल कौन-कौन अपने बचपन में चलाया था। दोस्तों, हम तो अपने बचपन में इसी साइकिल से शुरुआत किए थे। हम लोग सभी कोई इसी एक ही साइकिल से पूरे परिवार का काम होता था हर एक घर में पहले के ज़माने में। आज तो ये साइकिल देखने को ही नहीं मिलती हैं और मिलती भी हैं तो आजकल मोटर के द्वारा चलती हैं वो साइकिल। और ये तो आप सभी लोग चलाए होंगे। ये टायर है जो कि पहले जब सुबह बच्चे सो के जागते थे तो इसी में डंडे लगाकर इसको चलाते थे और सभी बच्चे एक साथ इकट्ठा होकर खेलते थे। आज के लड़के तो फ्री फायर और क्या बोलते हैं स्कूटी चलाने लगे हैं, लेकिन पहले यही था, यही सभी लोग डंडा लेकर इसी को चलाते थे और इससे बहुत ही मज़ा आता था सभी लोग इकट्ठा होकर। इसमें से एक चीज़ और है कि दौड़ने से कसरत भी हो जाती थी, लेकिन आज के लड़के हैं कि मोबाइल में गेम और स्कूटी मोटरसाइकिल ये चलाते हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले हर एक घर में ये डिब्बा हर एक घर में रहता था। पहले के ज़माने में हर एक घर में जब तेल आता था इसी प्रकार के डिब्बे से तेल आता था और इसी डिब्बे को जब ये तेल खाली हो जाता था तो इसी में से दोस्तों हर एक घर में बैठने के लिए स्टूल जैसे बना लेते थे। आज तो हर एक घर में जितनी चाहे उतनी कुर्सियाँ बाज़ार से ख़रीद लाते हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले पैसे की भी कमी होती थी तो इसी में से जब तेल ख़त्म हो जाता था तो लोग इसी को स्टूल बनाकर जब कोई मेहमान आते थे इसी में बैठा देते थे और दोस्तों बहुत अच्छा लगता था।
ये आप लोग देखे होंगे या नहीं देखे होंगे, पहले जब किसी के घर में हल चलते थे तो इसे वो बैल के ऊपर इसी को लगाते थे। हल चलने के पहले किसान इसको ले जाकर अपने खेत में रख देते थे। सुबह के टाइम हो, बहुत अच्छा लगता था। लेकिन आज के ज़माने में ट्रैक्टर के आगे ये सब कहाँ दिखाई देते हैं। आज तो हर एक गाँव में दो ठो, तीन ठो, चार ठो ट्रैक्टर हो गए हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले हल चलते थे हर एक घर में, ये हर एक घर के घर में ये सब रहता था और बहुत अच्छा लगता था। और इससे ये भी था दोस्तों, व्यायाम तो अधिक से अधिक होता भी था। लेकिन आज ट्रैक्टर में ड्राइवर बस बैठ के इधर से उधर स्टेयरिंग घुमाते हैं, लेकिन इसमें से तो बहुत कसरत हो जाती थी। ये रेडियो किसने किसने सुना है कमेंट में ज़रूर बताएँ। दोस्तों, पहले हर एक घर में टीवी नहीं थी, लेकिन ये रेडियो हर एक घर में था और कम बजट में आ जाता था। पहले के लोग क्रिकेट खेल या आकाशवाणी से जो कुछ भी प्रसारित होता था तो लोग इसी में कान लगाकर बैठे रहते थे कि अब टाइम हो रहा है, अब उधर से कुछ न कुछ प्रसारित होगा। लेकिन आज के ज़माने में ऐसा है कि कान से भी सुनेंगे और आँख से भी देखेंगे। लेकिन पहले इसको जहाँ मन होता था वहाँ ले जाते थे और बहुत अच्छा लगता था रेडियो सुन के। हमारे घरों में तो ये रेडियो था, आपके घर में था या नहीं कमेंट में आप लोग ज़रूर बताएँ। और दोस्तों, क्रिकेट सुनने में बहुत ही मज़ा आता था रेडियो से सुनने में। और दोस्तों, टायर के साथ साथ ये रिम कौन कौन चलाया है कमेंट में ज़रूर बताएँ। पहले छोटे छोटे बच्चे टायर हो गया, रिम हो गई और चप्पल जो होता है उसको गोल गोल काट के उसकी गाड़ी बना लेते थे और उसी गाड़ी को दोपहर के समय खूब चलाया करते थे दोस्तों। लेकिन आज के समय में बता तो दिया कि आज के समय में बच्चे जो है तो आज बीएमडब्ल्यू, स्कूटी, मोटरसाइकिल ये सब चलाते हैं। इसीलिए ये सब चीज़ें अब विलुप्त होती जा रही है। ये चीज़ें बहुत मुश्किल से ही देखने दोस्तों। बड़ी मेहनत से ये सब इकट्ठा करने के बाद मैं वीडियो आप लोगों के सामने। दोस्तों, पहले के ज़माने में हर एक घर में यही प्रेस रहता था। सभी के घरों में ये प्रेस कोयला से चलता था, लेकिन आज के समय में तो ये प्रेस किसी के घर में नहीं दिखाई देता। पहले लोग जब कहीं शादियों में जाते थे तो अपने अपने कपड़े इसी प्रेस से प्रेस करते थे, लेकिन आज के समय में तो कहीं भी ये देखने को नहीं मिलता है। आज तो लोगों के घरों में लाइट से चलने वाला प्रेस है, लेकिन पहले इसी में से लोग अपना काम करते थे और इसमें बहुत अच्छा लगता था, अपने हाथ से जितना मन हो गरम कर लो। लेकिन आज तो लाइट सिस्टम हो गया है, बिजली से ये आजकल के प्रेस चलने लगे हैं, लेकिन पहले इसी में से काम होता था। ये लालटेन किसने किसने देखा है? पहले जब लोग पढ़ाई करते थे या कहीं जाना होता था रात को तो दोस्तों इसी लालटेन को लेकर निकल पड़ते थे, चाहे अंधेरा हो चाहे कैसा भी झाड़ियाँ हो, इसी को लेकर लालटेन को लेकर जला के निकल पड़ते थे। दो लोग तीन लोग इकट्ठा होकर निकलते थे पहले, बहुत अच्छा लगता था। आज तो ये लालटेन देखने को ही नहीं मिलती है किसी के घर में। पहले इसी में से पढ़ाई भी करते थे लोग। आज तो हर एक घर में दो ठो तीन ठो मोबाइल हो गई हैं, जिनका खर्चा जो वीडियो देख रहे होंगे उनको पता ही होगा। रिचार्ज कराओ ऐसा, लेकिन पहले ऐसा नहीं था, बस लालटेन को जलाओ और चल दो। लेकिन आज के मोबाइल टॉर्च जलाना है। और ये पहले के ज़माने में दोस्तों घास काटने के लिए इसी मशीन का प्रयोग होता था। आज भी आज भी है, फिर भी इस तरह की मशीनें अब नहीं देखने को मिलती हैं। आज तो मशीनें मोटर से चलने लगी हैं, लाइट से चलने लगी हैं। लेकिन दोस्तों पहले के आदमी जो कहते थे कि पहले के आदमी सौ साल एक सौ बीस साल जीते थे, उसका कारण यही सब था। इसमें से दोस्तों घास काटते थे तो व्यायाम सुबह सुबह अत्यधिक हो जाता था। लेकिन आज के लोग क्या हैं कि परिश्रम कम से कम करना चाहते हैं, इसीलिए आज के समय में अधिक से अधिक बीमारियाँ फैल रही हैं। लेकिन पहले ऐसा नहीं था, पहले सुबह चार से पाँच बजे लोग सोकर जाग जागते थे और इसी में से घास काटते थे, जिससे उनका शारीरिक संतुलन एकदम बना रहता था। दोस्तों पहले ये हर एक घर में जब किसी के घर में थ्रेसरिंग हो जाती थी या गेहूँ कट जाता था तो इसी में से उस गेहूँ को नापते थे कि कितना गेहूँ हुआ। लेकिन आज के समय में ऐसा नहीं है। आज के समय में थ्रेसर से थ्रेसरिंग होने के बाद आज ये गेहूँ को इसमें से नहीं नापते हैं, बल्कि एक मशीन के द्वारा उसको, उसका वज़न कर लेते हैं और आंकड़ा इसी में से लगाते हैं। लेकिन दोस्तों, अब आज के समय में ये देखने को नहीं मिलता, लेकिन पहले हर एक घर में लक्ष्मी जैसे इसको मानते थे और सभी के घरों में ये रहता था। आज तो मशीनों में वज़न कर लेते हैं, इसका कोई आज के समय में महत्व ही नहीं है। लेकिन पहले इसी का अत्यधिक महत्व था दोस्तों। पहले जब किसी का थ्रेसरिंग हो जाता था तो दोस्तों इसे पांचा बोलते हैं। पहले इसी में से सभी लोग भूसा जो होता है उसको ऊपर चढ़ाते थे। आज तो मशीनों के द्वारा दोस्तों भूसा को ऊपर चढ़ाते हैं, लेकिन पहले ऐसा नहीं था। पहले मशीनें कम थी और शारीरिक मेहनत अधिक था, तभी लोग अधिक से अधिक दिनों तक जीते थे और उन्हें कोई बीमारी भी नहीं पकड़ती थी। तो दोस्तों ये सब थे। तो अब वीडियो को एंड करते हैं। और दोस्तों वीडियो कैसा था कमेंट में ज़रूर बताएँ दोस्तों। और फिर मिलते हैं किसी और अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए दोस्तों टाटा और बाय बाय।